Hello friends, reasoning and computer class में आपका स्वागत है। तो दोस्तों, जैसे कि आपको पता है कि आपका नीट का एग्ज़ाम हो चुका है और सभी बच्चे जो ऑफिशियल एक्सपेक्टेड कट ऑफ है उसका वेट कर रहे हैं, जो ऑफिशियल रिजल्ट आएगा कि उसमें कितनी एक्सपेक्टेड कट ऑफ होगी। तो दोस्तों, हमने ये वीडियो बनाई है कि इंडिया के जितने भी टॉप मोस्ट कोचिंग इंस्टीट्यूट है, चाहे वो एलन हो, आकाश हो, दासवानी क्लासेज हो, उन सब इंस्टीट्यूट्स में जो भी टॉप टॉप मोस्ट इंस्टीट्यूट है इंडिया के, उनके एनालिसिस के हिसाब से एक्सपेक्टेड कट ऑफ कितनी जा सकती है, वो इसके लिए मैंने वीडियो बनाया है। तो इसमें दोस्तों मैंने सारा डेटा कलेक्ट किया है। तो इसमें मैं आपको बताऊंगा कि किस कैटेगरी की कितनी कट ऑफ जा सकती है। साथ साथ में आपको ये भी पता चलेगा कि आपके कितने मार्क्स पे लगभग आपकी कितनी रैंक आ सकती है। तो जो जो बच्चे, जो जो स्टूडेंट्स हैं जिन्होंने नीट का एग्ज़ाम दिया है, उनके लिए वीडियो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है, क्योंकि इस वीडियो में आपको दो चीज़ें देखने को मिलेंगी। एक तो आपको देखने को मिलेगा कि आपके मार्क्स पे लगभग आपकी कितनी रैंक आ सकती है, और दूसरा आपको देखने को मिलेगा कि लगभग एक्सपेक्टेड कट ऑफ कितनी जाएगी जनरल की, एससी की, ओबीसी की, एसटी कैटेगरी की और जो बाकी की कैटेगरीज है। तो चलो दोस्तों चलते हैं। सबसे पहले मैं आपको ये दिखा देता हूँ कि लगभग neet 2020 में जो आपके मार्क्स के बेसिस पे कट ऑफ आने वाली है वो कितनी आएगी। तो दोस्तों मैंने ये आपके सामने अपनी सीट बना के यहाँ पे आपके सामने ओपन कर ली है। तो जैसे कि मैं आपको बताना चाहूँगा दोस्तों कि जिन स्टूडेंट्स के, के नंबर छः सिक्स एट्टी प्लस और सेवन हंड्रेड के अप्रॉक्स मार्क्स आ रहे हैं, जैसे कि जो पहला वाला कॉलम मैंने आपको यहाँ पे दिखाया है कि जिनके सिक्स एट्टी और सेवन हंड्रेड वन के आसपास आ रहा है, उनकी वन से हंड्रेड के बीच में आने की संभावना है। जिन स्टूडेंट्स के मार्क्स छः सौ बहत्तर से छः सौ सिक्स सेवेंटी नाइन के अप्रॉक्स है, उनकी सौ से दो सौ के बीच में रैंक आ सकती है। जिन स्टूडेंट्स के मार्क्स छः सौ साठ से छः सौ इकहत्तर है, उनकी दो सौ एक से पाँच सौ के बीच में रैंक आ सकती है। जिन स्टूडेंट्स के मार्क्स छः सौ पचास से सिक्स फिफ्टी नाइन के अप्रॉक्स है, उनकी पाँच सौ से हज़ार के बीच में रैंक आ सकती है। और उस तरह से जिन स्टूडेंट्स के मार्क्स सिक्स फोर्टी से सिक्स फोर्टी नाइन के बीच में मार्क्स आ सकते हैं, उनकी हज़ार से पंद्रह सौ। तो आप देख रहे हो स्टूडेंट्स किस तरह से आप बहुत ही कम मार्जिन में काफ़ी वेरिएशन रहेगा। जैसे कि आप देख सकते हो कि अगर पाँचवें वाले की बात करें तो सिर्फ और सिर्फ सात नंबर, सात मार्क्स सिक्स फोर्टी से सिक्स फोर्टी नाइन के बीच में पाँच सौ बच्चे मिल जाएंगे। उसी हिसाब से दोस्तों अगला बात करते हैं हम पंद्रह सौ एक से दो हज़ार की रैंक। तो जिन स्टूडेंट्स की छः सौ छत्तीस से छः सौ इकतालीस के बीच में मार्क्स हैं, उनकी पंद्रह सौ से दो हज़ार के बीच में रैंक आ सकती है। जिन स्टूडेंट्स के दो हज़ार एक से पच्चीस सौ के बीच की जो रैंक है, उस हिसाब से जिनकी छः सौ बत्तीस से छः सौ पैंतीस मार्क्स हैं, उनकी दो हज़ार एक से पच्चीस सौ तक रैंक आ सकती है। उसी तरह से दोस्तों एट नंबर रो में आप देख सकते हो कि जिन स्टूडेंट्स के छः सौ अट्ठाईस से छः सौ इकतीस तक मार्क्स हैं, उनकी पच्चीस सौ एक से तीन हज़ार के बीच में रैंक आ सकती है। उसी प्रकार से जिन स्टूडेंट्स के छः सौ चौबीस से छः सौ सत्ताईस मार्क्स हैं, उनके तीन हज़ार से पैंतीस सौ रैंक आ सकती है। और जिन स्टूडेंट्स के छः सौ बीस से छः सौ तेईस मार्क्स हैं, उनकी पैंतीस सौ से चार हज़ार के बीच में रैंक आ सकती है। तो ये शीट आपके लिए मैंने बनवाई है स्पेशली, मैंने पूरा रिसर्च करके पिछले ईयर्स की कट ऑफ को पूरा एनालिसिस करके मैंने यहाँ पे बनाया है दोस्तों। तो मैं आपको बता देना चाहता हूँ कि आप यहाँ पे देख सकते हो कि लगभग पाँच हज़ार रैंक है वो छः सौ दस नंबर से ऊपर एंड हो जाएंगी जितने भी पाँच हज़ार की रैंक है। और उसके बाद दोस्तों अगर मैं आपको बता देना चाहूँगा कि जिन स्टूडेंट्स के नंबर पाँच सौ निन्यानवे, अगर मैं फोर नाइन्टी नाइन से बात करूँ, रोल नंबर ट्वेंटी फाइव, तो जिन लोग स्टूडेंट्स की के नंबर 500 से और जिनके 600 के बीच में मार्क्स बन रहे हैं, उन स्टूडेंट्स की रैंक 7000 से लेके और पचास हज़ार के बीच में आने की संभावना है। ये मैं ऑल इंडिया रैंक की बात कर रहा हूँ दोस्तों। उस हिसाब से अपने पहला क्या होगा, ए आई क्यू का कोटा होगा और अपने स्टेट कोटा के हिसाब से आपको उस हिसाब से जो डिफरेंट डिफरेंट कॉलेज है उसका मैंने एक सेपरेट वीडियो बना दिया है कि आपको किस कॉलेज का कौन सा मिल, किस स्टेट का कौन सा कॉलेज मिल सकता है। इस तरह से मैंने ये मार्क्स का एनालिसिस यहाँ पे बताया कि जिस तरह से अगर किसी स्टूडेंट स्टूडेंट के पाँच सौ इक्यानवे से पाँच सौ बानवे मार्क्स आ रहे हैं तो उसकी नौ हज़ार पाँच सौ से दस हज़ार के बीच में रैंक आ सकती है। ये ऑल इंडिया रैंक है दोस्तों आपकी, फिर उस हिसाब से कैटेगरी वाइज रैंक जो होंगी उसका अलग अलग स्टेट में अलग अलग क्राइटेरिया रहेगा। उसी प्रकार से दोस्तों मैंने यहाँ पे बताया कि जिन स्टूडेंट्स के नंबर चार सौ नौ से फोर फोर्टी वन है उनकी नब्बे हज़ार से एक लाख बीस हज़ार तक की रैंक आने की संभावना है। जिन स्टूडेंट्स के फोर फोर्टी टू से फोर सिक्सटी मार्क्स आ रहे हैं उनकी पचहत्तर हज़ार से नब्बे हज़ार तक रैंक आने की संभावना है। जिन स्टूडेंट्स के मार्क्स फोर सिक्सटी वन से फोर नाइन्टी एट आ रहे हैं उनके पचास हज़ार से पचहत्तर हज़ार रैंक आने की संभावना है। उसी प्रकार जिन स्टूडेंट्स के फोर नाइन्टी नाइन से फाइव ट्वेंटी फाइव मार्क्स आ रहे हैं उनकी पैंतीस हज़ार से पचास हज़ार रैंक आने की संभावना है। उसी प्रकार से जिन स्टूडेंट्स के फाइव ट्वेंटी सिक्स से फाइव फिफ्टी नाइन है उनके बीस हज़ार से पैंतीस हज़ार रैंक आने की संभावना है। उसी प्रकार से जिन स्टूडेंट्स के पाँच सौ साठ से पाँच सौ नब्बे हैं उनकी दस हज़ार से बीस हज़ार के बीच में रैंक आने की संभावना है। जिन स्टूडेंट्स के फाइव नाइन्टी वन से फाइव नाइन्टी टू तक मार्क्स आ रहे हैं उनके पचानवे सौ से दस हज़ार तक के बीच में रैंक आने की संभावना है। तो आप देख सकते हो दोस्तों कि जो दस हज़ार रैंक है वो लगभग पाँच सौ नब्बे में ख़त्म, पाँच सौ नब्बे से जिनके ऊपर मार्क्स हैं उनकी टॉप टेन थाउजेंड के अंदर ऑल इंडिया रैंक में उनके मार्क्स आ सकते हैं। तो ये था दोस्तों रैंक का मार्क के हिसाब से एनालिसिस। तो आप देख सकते हो रैंक वन से मैंने यहाँ पे स्टार्ट किया है और उसके हिसाब से धीरे धीरे करके मैंने सारे ही कैटेगरी के हिसाब से जो मैंने लास्ट रैंक ली है वो एक लाख बीस हज़ार तक ऑल इंडिया बेसिस पे यहाँ पे बताई है। अगर मैं पूरे स्टेट्स की जैसे मैं बात करूँ कि जैसे किसी राजस्थान स्टेट की बात करूँ कि राजस्थान स्टेट में लगभग कितने और जनरल की कट ऑफ कितनी जाएगी, ओबीसी की कितनी जाएगी, एससी की कितनी जाएगी। इससे पहले मैंने गुजरात और महाराष्ट्र का वीडियो बना भी दिया था, इसमें मैंने स्टेट लेवल को भी कवर किया था। और अब अगर हम किसी स्पेशल स्टेट की बात करते हैं कि जिसमें मैक्सिमम काफ़ी स्टूडेंट्स अप्लाई करते हैं, वैसे तो काफ़ी स्टूडेंट जैसे महाराष्ट्र हो गया, कर्नाटका हो गया, तमिलनाडु हो गया, उसके बाद मैं आपको बता सकता हूँ कि जो कैटेगरी वाइज कट ऑफ है वो लगभग अप्रॉक्स एवरेज हर स्टेट्स का अगर हम पूरा नॉर्मलाइज करें तो कितनी जा सकती है।
तो दोस्तों हम सिर्फ राजस्थान स्टेट की बात करें कि राजस्थान स्टेट में लगभग कितने ही कट ऑफ जा सकती है, तो ये हमारा एक्सपेक्टेड कट ऑफ का एनालिसिस है कि जो एक्सपेक्टेड कट ऑफ है जनरल ओबीसी की लगभग 575 के अप्रॉक्स रहने वाली है, एससी की 455 के आसपास रहने वाली है और एसटी कैटेगरी की जो कट ऑफ है वो फोर थर्टी फाइव मार्क्स के आसपास रहने वाली है। तो ये कट ऑफ दोस्तों जनरल एससी और एसटी की मैंने आपके सामने बताती हूँ। उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको पसंद आई होगी। इसके अलावा मैंने पर स्टेट के नाम से वीडियो इस चैनल पे डाल दिया, आप जाके अपने पर स्टेट के हिसाब से कॉलेज वाइज भी देख सकते हैं कि college wise expected cut off कितनी जा सकती है, जो आपकी काउंसलिंग में काफ़ी हेल्प करेगा। थैंक यू दोस्तों, हैव ए नाइस डे।